Hello friends, once again welcome to my channel B and F and F benefit feature and function. जैसे कि आप सभी जानते हो कि हर बार मैं आपके लिए कोई ना कोई एक लेटेस्ट प्रोडक्ट का रिव्यू, डेमो, बेनिफिट और फीचर से रिलेटेड वीडियो लेके आता हूं। तो आज का ये मैं वीडियो लेके आया हूं, ये वीडियो मैं लेके आया हूं कि कैसे आप LG की टॉप लोड वॉशिंग मशीन जिसमें आपको वाईफाई का फीचर मिला है, कैसे आप उसको अपने आईफोन या एंड्रॉयड फ़ोन से ऑपरेट कर सकते हैं एक एप्लीकेशन के जरिए। तो एक LG की एप्लीकेशन है LG ThinQ, जिसको आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके उस एप्लीकेशन से कैसे आप अपनी टॉप लोड वॉशिंग मशीन को कनेक्ट करके ऑपरेट कर सकते हैं। तो आज मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ, ये टॉप लोड वॉशिंग मशीन को कनेक्ट करने की वीडियो लेके आया हूँ। लेकिन इसी मेथड के जरिए आप फ्रंट लोड भी कनेक्ट कर सकते हैं और LG के जितने भी प्रोडक्ट आते हैं जिनमें वाईफाई है वो आप इस एप्लीकेशन के जरिए उसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो आइए तो मैं आपको लेके चलता हूँ LG कंपनी की वॉशिंग मशीन की तरफ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप अपनी वॉशिंग मशीन को अपने मोबाइल से कनेक्ट करें। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल में LG ThinQ application download कर लेनी है। ये मेरे मोबाइल में ऑलरेडी डाउनलोडेड है, तो आपके पास नहीं है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना LG ThinQ। फिर इसके बाद में आपने जाना एड डिवाइसेस, यानी कि हम टॉप लोड अगर वॉशिंग मशीन कर रहे हैं तो टॉप लोड की वॉशिंग मशीन में जाएंगे, क्योंकि LG के सभी प्रोडक्ट जो वाईफाई के साथ आते हैं वो इस एप्लीकेशन से ऑपरेट हो जाते हैं। फिर ये लिस्ट आ चुकी है प्रोडक्ट्स की, जिसमें हम जाएंगे वॉशर में, जिसमें टॉप लोड और फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन आपको मिलेगी। उससे पहले आपने चेक कर लेना है कि आपका मोबाइल वाईफाई से या थर्ड पार्टी हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो, और फिर वॉशिंग मशीन का जो वाईफाई है वो आपने ऑन करना है। वाटर लेवल वाले बटन जिसके नीचे वाईफाई का निशान बना है उसको तीन सेकंड के लिए प्रेस करोगे तो वाईफाई का जो साइन है वो ब्लिंक करने लग जाएगा। फिर आप टॉप लोड पे करोगे तो उसका पासवर्ड मांगेगा, हॉटस्पॉट या वाईफाई का पासवर्ड, वो आप डाल दोगे तो आपकी जो वॉशिंग मशीन है वो इसके साथ कनेक्ट होनी स्टार्ट हो जाएगी। अब ये देखिए पूछ रहा है कि आपने डिस्प्ले भी इस पे लेनी है, तो ये हम बाद में भी कर सकते हैं, वो भी दिखाऊंगा आपको कैसे होगा। तो ये अब सारे features है जो वॉशिंग मशीन के वो सिंक्रोनाइज कर रहा है आपके मोबाइल के साथ इस ऐप के थ्रू। ये सिंक्रोनाइज होने के बाद आपकी जो वॉशिंग मशीन का पूरा कंट्रोल है वो इस पे आ जाएगा। आप एनी टाइम एनीवेयर इस वॉशिंग मशीन को ऑपरेट कर सकते हैं। प्लस आपको यहाँ पे टाइम टू टाइम पता चलता रहेगा, नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा, वो रिन स्पिन जब होते हैं, और प्लस आप इसमें मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं। तो ये देखिए आपकी जो वॉशिंग मशीन है अब इसमें जो है इस as a remotely complete connect हो चुकी है। बस कस्टमाइज सॉफ्टवेयर हो रहा है, थोड़ा सा सॉफ्टवेयर अपडेट होने के बाद ये जो है रिमोटली पूरा यहाँ पे आपको शो होगा। ये देखिए वॉशिंग मशीन का जो कनेक्ट होने के बाद मैंने ये ओपन किया है, तो ये यहाँ पे वॉशिंग मशीन के ऑल प्रोग्राम्स जो आपको पैनल पे नज़र आ रहे हैं वॉशिंग मशीन के सभी के सभी यहाँ पे आ चुके हैं। तो ये अब कह रहा है कि अगर आपने पूरा इसका रिमोटली यानी कि इसकी डिस्प्ले भी आप चाहते हो कि मोबाइल में शो हो, तो आपने रिमोट स्टार्ट वाला जो बटन है उसको आपने तीन सेकंड के लिए प्रेस करके रखना है, जिससे क्या होगा कि इसकी पूरी डिस्प्ले आपके मोबाइल में आ जाएगी। अब यहाँ से मैं आपको एक कमांड देके दिखाता हूँ। जैसे ये नीचे प्रोग्राम है, इसमें से मैंने सेलेक्ट कर लिया quick wash. Quick wash select करने के बाद इसमें मैंने स्पिन कर लिया चार मिनट का और फिर डायरेक्ट स्टार्ट कर दिया है। तो अब मैंने स्टार्ट किया है, तो अब इसके बाद आप देखोगे कि जो वॉशिंग मशीन है वो भी सेंस कर रही है और सेंस करने के बाद वहाँ पे टाइमिंग आएगी और मोबाइल में भी सेंसिंग हो रही है सेम टाइम पे। तो इसकी जो स्पीड है वो भी फास्ट है, वो देखिए वहाँ पे ट्वेंटी मिनट आ चुका है और मोबाइल में भी आप देख सकते हो कि मशीन की डिस्प्ले यहाँ पे आ चुकी है क्विक वॉश के ट्वेंटी मिनट का। तो ये सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है एलजी कंपनी की, ये सबसे बढ़िया फीचर है एलजी कंपनी का। तो ये एलजी की वॉशिंग मशीन जिसमें वाईफाई है वो इस तरीके से आप जो है कनेक्ट कर सकते हैं और इसको आप एक बार कनेक्ट करने के बाद एनी टाइम एनीवेयर यूज कर सकते हैं। सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है एलजी की।